आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone Question है हमारा Write a Chemical Equation to illustrate the Ammonolysis Ammonolysis दिखाना है हमें कोई भी एक Chemical Reaction लिखनी है Ammonolysis क्या होता है Ammonolysis क्या होता है When NH3 acts as Nucleophile जब भी NH3 Nucleophile की तरफ बहेव करेगा तो उसको हम बोलते हैं Ammonolysis ठीक है अगर हम देखे reaction एलकोहल का Ammonolysis ठीक है Ammonolysis of alcohol तो इस reaction क्या होगा C2H5 लेंगे C2H5 OH है इसका reaction करा देना है किससे NH3 के साथ In the presence of alumina Al2O3 अब यह जो है Nucleophile की पर एक्ट करेगा और यहां पर बन जाएगा C2H5 NH2 ओके यह है 1 डिगरी अमीन है इथाइल अमीन इथाइल अमीन है और अभी तो हमें C2H5 और भी प्रेजन है तो C2H5 और अभी solution में प्रेजन है अब यह जो है यह निकलो फाइल की तरह अक्ट करेगा और हमारा हो जाएगा C2H5 का 20 NH ठीक है अब क्या हो सकता है अभी यह दो मौल है इथाइल अमीन है और यह 2 डिगरी अमीन बना है अभी और रियक्शन हो सकती आगे क्योंकि एक हाइडरोजन और है और यहां पर C2H5 OH जो है सलूशन में और प्रेजन है तो क्या किया जा सकता है इसका जब रियक्शन कराएंगे तो यह जाएगा C2H5 23 N यह क्या है यह 3 डिगरी अमीन है इसका मतलब अमोनलिसिस का मतलब है कि नाइटरोजन के पास अब एक भी हाइडरोजन नहीं बचा है कि फर्दर रियक्शन फ्रोसीड हो सके तो उसको हम बोलते हैं आमोनलिसिस यहां पर हमने एल्कोहल इथाईल एल्कोहल का इथाईल एल्कोहल का आमोनलिसिस किया है थैंक्यू सो मुच क्लासिक्स से टुएल से लेके नीट आयाईटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलूट करें डाउटने टाप यह वाथ्साप कीचे अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर